नमस्कार, स्वागत है आप सभी का python programming लैंग्वेज की इस सीरीज़ में। आज हम python का इंट्रोडक्शन देखेंगे। तो अभी आपको आपकी स्क्रीन पे ये python एक स्नेक दिख रहा है, सांप दिख रहा है, जिसको बहुत सारे लोग, इससे आप लोग सभी लोग फैमिलियर होंगे। तो ये एक python सांप है जो कि बहुत घने जंगलों में या और आपके कभी-कभी किसी गांव के इलाकों में भी पाया जाता है। ये बहुत ही लंबा जानवर होता है और इसके ये इंसान को भी खाने की क्षमता रखता है।
2 hours later.
आप इस ट्यूटोरियल के लिए आए थे? जी नहीं, अब हम यहाँ पे प्रोग्रामिंग सीखते हैं तो हम इस python की हम बात ही नहीं करेंगे। हम बात करेंगे हमारी python programming लैंग्वेज की, जो कि हमारे पास में ये है, जिसको हम यूज़ करते हैं कोड करने के लिए। हमें python स्नेक से मतलब नहीं है, मतलब है हमें जानना चाहिए क्या है, that is एक अनदर टॉपिक जो कि हम कभी कभी अगर हमारा कुछ मूड बना तो हम लोग इसके बारे में बात करेंगे, वरना मैं आपको आज बताने वाला हूँ python क्या है, क्यों हमें python सीखना चाहिए, कुछ उसके बेसिक चीज़ें आपको मैं सोचता हूँ कि आपको पता होना चाहिए कि आप कुछ पढ़ रहे हो तो क्यों हम पढ़ रहे हैं इसको। तो python एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जिसका जो जन्म हुआ, जिसको जो जन्म दिया वो किसने दिया, ग्यूडो वॉन रोसम ने 1990 में। तो पहली बार जो python जानी गई, जिन्होंने बनाया, उन्होंने 1990 में इसका लॉन्च किया, जिससे कि लोग इसको यूज़ कर सकें। ये एक ओपन सोर्स प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है और इसमें आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। हमें क्यों python सीखना चाहिए, क्या इसका रीज़न है? तो पहली चीज़, this is easy to use. Python जो है वो आपके लिए ईजी टू यूज़ है, बहुत ईजी है इसको यूज़ करना। आप जब आगे पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कितना ईजी वे में हम इसको सॉल्व करते हैं, इसमें चीज़ें किस तरीके से हम इसमें प्रोग्रामिंग करते हैं और बिना किसी कॉम्प्लेक्स इधर उधर की फालतू चीज़ों को सोचे बिना हम इसमें अपना सारे स्टेटमेंट्स या एक्सप्रेशन लिखने की कोशिश करते हैं। दूसरी चीज़, this is expressive language. Expressive मतलब आप इसमें अगर आपको प्रिंट करना है कोई चीज़, आप अगर सपोज करें कि आपको प्रिंट करना है, तो आप अगर आपने जावा सीखी हो या आपने C++ का कभी कोई सिंटैक्स देखा हो तो आपने उसमें देखा होगा कि आप प्रिंट करने के लिए जावा में system.out.println then bracket में डबल कोट में आप उसमें लिखते हो। ये एक प्रिंट का सिंपल स्टेटमेंट होता है। पर इसके पहले भी आपको कुछ इंपोर्ट कराना पड़ता है, आपको मेन फंक्शन बनाना पड़ता है, तब वो रन करता है। सेम थिंग आपकी C++ में होता है, उसमें भी आपको कुछ लाइब्रेरीज इंक्लूड करानी पड़ेंगी, हेडर फाइल्स, फिर आपको एक मेन फंक्शन बनाना पड़ेगा, then आपको फिर उसको प्रिंट करने के लिए सी आउट लगाना पड़ेगा। पर यहाँ पर जो python में है, python में सिंपल सा सिर्फ एक लाइन का कोड लिखना है और चीजें प्रिंट हो जाती हैं। तो इस तरीके से बहुत एक्सप्रेस है। अगर आपको प्रिंट करना है, सिर्फ प्रिंट लिखो, प्रिंट हो जाएगा। इनपुट चाहिए, इनपुट लिखो, इनपुट हो जाएगा। तो इस तरीके से हम आगे बहुत सारे ऐसे कमांड देखेंगे।
तीसरी चीज, this is a interpreter language. इसके अंदर जो ट्रांसलेटर जो यूज होता है, जो कि हमारी लैंग्वेज को उसमें कन्वर्ट करता है या जो कि इसमें एरर्स वगैरह को चेक करता है, वो हम कंपाइलर जो है वो क्या यूज होता है, इंटरप्रेटर यूज होता है। अब इंटरप्रेटर क्या चीज है, इंटरप्रेटर में एग्जीक्यूट होता है लाइन बाय लाइन। मतलब आपने अगर 3 लाइन का कोड लिखा है तो जब आप उसको रन करने की कोशिश करेंगे, जब रन पे हिट करेंगे तब वो एक एक लाइन को चेक करेगा। और हर एक लाइन चेक करने का मतलब क्या है, ये इजी टू डीबग होगा, यानी कि इसमें हम डीबगिंग अच्छे से कर सकेंगे। और जब हर एक लाइन को ये चेक करेगा तो क्या करेगा, जैसे ही जिस लाइन पे एरर आ जाएगा कंपाइलेशन या वहीं पे रुक जाएगा और इंटरप्रेटर क्या दे देगा, उसमें एरर दे देगा। ठीक है, एरर आ जाएगा। सोर्स कोड डालो आप, यूजर इनपुट डालो, तब जो इंटरप्रेटर होगा वो तुरंत एक एक line by line, line by line code को एग्जीक्यूट करेगा। एरर आएगा तो वहीं पे रुक जाएगा, लेकिन अगर सब कुछ चलेगा तो यहाँ पे आपको आउटपुट दे देगा। बट यही चीज अगर हम कंपाइलर में देखें तो कंपाइलर में आपको सोर्स फाइल आती है, फिर कंपाइलर जो है वो कंपाइलर कंपाइल करके एक एग्जीक्यूटेबल कोड लेकर के आएगा इसमें। ठीक है, इंटरप्रेटर में क्या दिखेगा आपको, यहाँ पे इतनी सारी चीजें कि भाई जैसे कंपाइल हो जाएगा तब आपको आउटपुट दिखेगा। बट जब आप कंपाइलर की बात करेंगे तो कंपाइलर में सबसे पहले सोर्स फाइल आती है। जैसे ही आप रन पे हिट करते हो, जैसे ही आप करते हो रन करते हो, तो पहले वो कंपाइल कर देता है पूरे कोड को। कोड कंपाइल कर दिया उसने, जो भी आपने कुछ लिखा। Then आपने क्या किया, यहाँ पे यूजर इनपुट दिया। अब यूजर इनपुट देने के बाद जो एग्जीक्यूटेबल कोड है, यानी कि जो कंपाइल हो चुका वाला कोड है, उसमें फिर आपको आप यूजर इनपुट देते हो, तब उसके बाद में आउटपुट में आता है या फिर यहाँ पे एरर आती है। ठीक, तो पहले सारा का सारा कोड कंपाइल होगा, then उसके बाद में क्या मिलेगा आपको आउटपुट। इसमें क्या होगा कि आप इनपुट देते रहो और वो कंपाइल या इंटरप्रेटर जो करेगा वो उसको एग्जीक्यूट करता रहेगा एक एक लाइन के हिसाब से। तो इसमें क्या होगा, बहुत ही इजी वे में, या फिर आप कह सकते हो कि जहां कहीं भी एरर आ गया वहीं पे रुक जाएगा सिस्टम और आपको एरर दे देगा, ताकि उसमें ज्यादा टाइम यूज ना हो। ठीक है, कंपाइलेशन में क्या होता है, जब 99% एग्जीक्यूट हो जाता है तब एरर आता है, that's simple. इसके अलावा और क्या चीज है, python जो है वो क्रॉस प्लेटफॉर्म लैंग्वेज है। क्रॉस प्लेटफॉर्म मतलब कि अगर आपने इसको अपने प्लेटफॉर्म पे यूज किया है तो आप इसी को आप विंडोज के जरिए आप इसको यूनिक्स या लाइनक्स पे भी यूज कर सकते हो। आप सेम कोड को आप विंडोज के अलावा आप एप्पल के लैपटॉप में भी यूज कर सकते हो। तो there are things जिससे कि आप सिंपल एक जगह पे कोड लिखो, आपको उसको कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है and you can execute it. ठीक, free and open source as I told you. Now power of Python, Python की पावर क्या क्या है, आप एक कोड से python को क्या क्या पावर दे सकते हो, मतलब आप python से क्या क्या चीजें कर सकते हो। तो पहली चीज ऑटोमेशन, आप इसमें ऑटोमेशन वाली चीजें बना सकते हैं, जैसे फाइल सर्चिंग, एडिटिंग, जैसे स्क्रैपिंग फ्रॉम वेबसाइट, किसी वेबसाइट से आपको कोई डेटा कलेक्ट करना है या चीजें स्क्रैप करनी है तब आप python का बहुत आसानी से यूज कर सकते हैं। तीसरी चीज ऑटोमेटेड ईमेल एंड मैसेजेस, अगर आपको कोई ईमेल या मैसेजेस आपको किसी को सेंड करना है और आप चाहते हैं कि ऑटोमेटेड हो जाए, कि यानी ये ऐसा ऐसा चीज़ें चले तो मैं इस ऐसा सॉफ्टवेयर बना लूँ, तब आप इसमें python का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा जो python का मेन जो सबसे बड़ा जो यूज़ आज के टाइम पे हो रहा है, हम सब अवेयर हैं artificial intelligence, data science, machine learning की फील्ड से, तो इसमें python का बहुत बड़ा रोल है। आप इसमें एनालाइज करते हो डेटा फाइल्स को, आप इसमें क्रिएट विजुअलाइजेशन, हम मैटप्लॉटलिब करके एक python में लाइब्रेरी होती है जिसके जरिए हम विजुअलाइज करते हैं, हम ग्राफ बना सकते हैं। Create and run complex algorithms, आप बहुत सारे मशीन लर्निंग या डीप लर्निंग के एल्गोरिदम आप python के जरिए बहुत आसानी से कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको वेबसाइट डेवलपमेंट में जाना है तभी भी जी हाँ python आपको वहां पे भी हेल्प करेगा। कैसे? बैकएंड में python की सर्विसेज कौन कौन सी हैं? जैंगो और Flask, these are the two main services. लेकिन इसके साथ में आप इंटरेक्टिव यूआई भी बना सकते हैं, आप HTML CSS का यूज करके आप यूआई बना सकते हैं। प्लस आप यूजर इंटरफेस बना सकते हैं with the help of Django. आप जैंगो की मदद से आप यूजर इंटरफेस बना सकते, सॉरी जैंगो नहीं, आप किंटर की तरफ से आप इंटरफेस बना सकते हैं। अगर आपको एनिमेशन बनाना है then there is a library known as TIRTLE, turtle. जी हाँ, टर्टल, जो कि आपने सुना सही है, एक कछुए के जैसा, आप उसका यूज करके आप एनिमेशन बना सकते हैं, ग्राफिक एनिमेशन बना सकते हैं। तो ये कुछ python के चीजें हैं जिससे आपको शायद मोटिवेशन मिला हो। आशा करता हूँ यहाँ तक तो थोड़ा बहुत आपको मोटिवेशन मिला होगा अपने अंदर से कि भाई ये मोटिवेशन है, मैं ये चीजें बनाऊंगा, मैं ये चीजें बनाऊंगा, तो इसके जरिए हम python अच्छे से सीख सकते हैं। आप python का यूज कैसे करना है, आपको python के लिए python इंस्टॉल होना चाहिए आपके पास। कुछ टूल्स हैं जो कि हमें आवश्यकता होगी इस पूरे इस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को सीखने की यात्रा में हमको कुछ टूल्स की जरूरत पड़ेगी, कुछ हमें इंस्ट्रूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी, जो कि नो वरीज, कुछ खरीदना नहीं है, this is absolutely free. कुछ आपको सॉफ्टवेयर्स हैं वो इंस्टॉल करने हैं और उसके बाद आप पूरी तरीके से तैयार हैं python में शुरू करने के लिए। तो इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। हम अगले वीडियो की तरफ जाएंगे जहां पे हम देखेंगे कौन-कौन से टूल्स जो हैं जो कि python को सीखने के लिए आपके लैपटॉप में इंस्टॉल करने पड़ेंगे और जो कि हम इस पूरे कोड के पूरे कोर्स की जर्नी में हम उसको यूज करने वाले होंगे। तो यहाँ तक के लिए इतना ही। अगर आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो, वरना आप ऐसे भी देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं, नो वरीज। अपने दोस्तों को शेयर करें और हम मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।